हेलो गाइज, आप देख रहे हैं SK11 EXPERT का यूट्यूब चैनल और आज के इस वीडियो में हम जिस मैच के बारे में बात करने वाले हैं वो मैच रहेगा Windward Volcanoes versus Guyana Happy Eagles के बीच में, जो सुपर 50 कप से आपको आज 14वां मैच खेला था दिखेगा। इस मैच की गाइज फुल प्रीव्यू आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, ठीक है। एकदम अच्छे से सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा इस मैच के रिलेटेड, तो आप वीडियो में बने रहें गाइज और वीडियो को पूरा देखें। मुझे पूरी उम्मीद है अगर आप वीडियो एक बार पूरा देख लेते हैं तो सारा कुछ आप एकदम अच्छे से हर एक प्लेयर के बारे में जान पाएंगे और बहुत अच्छी टीम बनाकर बहुत अच्छा कर पाएंगे, ठीक है। और साथ में वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच की फाइनल टीम अपडेट के साथ में अगर कोई नया प्लेयर खेलता है उसका स्टैट सब कुछ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर जानने को मिलेगा। तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो गाइज आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। बाई चांस अगर डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम ना करे तो आपको अपने टेलीग्राम में जाना है, सिंपली सर्च करना है at the rate SK11 expert, आप कैपिटल लेटर में सर्च करिएगा। उसके बाद गाइज आपको हमारा ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, आपको उसमें ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। वहाँ पर आपको फाइनल टीम अपडेट मिल जाएगी। बाकी अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ऑन कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें, एक लाइक बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है आपके लिए रेगुलर वीडियोस बनाने के लिए। साथ में आप वीडियो को अपने दोस्तों के साथ साथ शेयर करके और कमेंट करके भी मुझे बता सकते हैं आपको ये वीडियो कैसा लगा। अब चलिए गाइज इस वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले विंडवर्ड वोल्केनोज टीम के बारे में बात करते हैं। तो ये टीम अभी तक 3 में से 2 मैच जीती है और 1 मैच हारी है, तो इनका परफॉर्मेंस जो रहा है अभी तक टूर्नामेंट में काफ़ी अच्छा रहा है, ठीक है। इनके लिए जॉनसन चार्ल्स ओपनिंग कर रहे हैं, जो कि फर्स्ट मैच अच्छा खेले 64, उसके बाद 2 मैच में कुछ ज़्यादा खास नहीं कर पाए। इनके साथ में जो बंदा ओपनिंग कर रहा है बहुत कमाल के फॉर्म में है, अलिक अथांजे इनका नाम है, ठीक है। यंग प्लेयर हैं, 2 सेंचुरी इन्होंने मारे हैं फर्स्ट और सेकंड मैच में। थर्ड मैच अच्छा नहीं कर पाए, लेकिन थर्ड मैच में बॉलिंग कर ली 8 ओवर की और इनके नाम पर 1 विकेट भी है, ठीक है। बाकी 1 डाउन पर इस टीम के सबसे इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर के हॉज आते हैं, जो कि गाइस बैटिंग से तीनों मैच में अच्छे रहे, 42, 106, 39, साथ में टोटल 19 ओवर की बॉलिंग में 3 मैच में इनके नाम पर 4 विकेट है, ठीक है। तो ये आपके लिए मस्ट है हो जाएंगे टीम में, ध्यान रखिएगा। बाकी 2 डाउन पर सुनील एम्ब्रिस है, एक और बहुत अच्छे प्लेयर, भले परफॉर्मेंस अभी तक तीनों मैच में ना आया हो, वैसे गाइज ये ओपनर है, अगर टीम इनसे ओपनिंग करवाती है तो ये बहुत अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। फिर 3 डाउन पर एंड्रे फ्लेचर है, ये भी ओपनर है लेकिन नीचे खेल रहे हैं, परफॉर्मेंस इनका भी कुछ खास नहीं आया है, ठीक है। 4 डाउन पर जस्टिन ग्रेव्स हैं, टीम के ऑलराउंडर, 19 रन किया है, एक मैच में इनका बैटिंग आया, साथ में अभी तक 18 ओवर की बॉलिंग में 3 विकेट है। 5 डाउन पर टेवियन वेलकॉट है, इनके विकेट कीपर, जिनकी एक मैच में बैटिंग आई है जिसमें इन्होंने 36 रन किया, ठीक है। फिर 6 डाउन पर रियान जोन है, जिनकी यहाँ पर बैटिंग बहुत कम आई है, एक मैच में आई है जिसमें वो 8 रन करके गए, साथ में 12 ओवर की बॉलिंग में इनके नाम पर 2 विकेट है, ठीक है।
उसके अलावा एस डेस्कराटे के यहाँ पर गाइस देखेंगे तीन मैचेस में तो यहाँ पर 21 नॉट आउट, उसके अलावा 14 और साथ में 8 ओवर की बॉलिंग में इनके नाम पर तीन विकेट है, ठीक है। पी मैक्सवेन 19 ओवर की बॉलिंग में दो विकेट और डेम्बर 22 ओवर की बॉलिंग में दो विकेट, ठीक है। तो ये यहाँ पर गाइस हमने यहाँ पर विंडवर्ड वोल्केनोज का यहाँ पर तीनों मैच के स्टैट्स के साथ प्लेइंग इलेवन भी अच्छे से डिस्कस कर लिया है, ठीक है। बाकी इनके पास बेंच पर लैरी एडवर्ड है, यहाँ पर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर जो कि एक मैच खेले थे जिसमें बॉलिंग भी इन्होंने अच्छी की थी, तो टीम चाहे तो इनको यहाँ पर मौका दे सकती है, ठीक है, लेकिन मुझे चांसेस कम लग रहे हैं। बाकी गाइस अब आपके सामने सबसे इंपॉर्टेंट स्टैट्स है विंडवर्ड वोल्केनोज के हर एक प्लेयर का आपके सामने यहाँ पर स्टैट्स है, इनके यहाँ पर लिस्ट है करियर का। ये स्टैट्स गाइस आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा प्लेयर्स के बारे में बहुत अच्छे से जानने में, और आप इसकी हेल्प से खुद से भी बहुत अच्छी यहाँ पर ग्रैंड लीग की अलग अलग कॉम्बिनेशन बनाकर टीम्स बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर देखेंगे इस, इस स्टैट्स पर गाइस तो चार्ल्स का 23 का एवरेज है करियर में, ठीक है। एथेंजे का भले ही 25 का एवरेज है लेकिन रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है, साथ में 17 विकेट भी है। हॉज का 31 का बैटिंग एवरेज है, साथ में 44 विकेट है 44 मैच में, तो इंपॉर्टेंट है। सुनील एम्ब्रिस का 37 का एवरेज है गाइस, मैं इसलिए बोल रहा था बहुत अच्छे प्लेयर हैं, अच्छा कर सकते हैं, ठीक है, ग्रैंड लीग में ट्राई करिएगा। फ्लेचर का 22 ही का एवरेज है, ग्रिप्स का 27 का बैटिंग एवरेज है, साथ में 11 विकेट है 35 मैच में। वेलकॉट का कुछ खास नहीं, 18 का एवरेज है। रियान जॉन के 16 मैच में 16 विकेट है और साथ में एक सौ निन्यानवे रन भी है। मैक्सवेन के 10 मैच में 8 विकेट है और डेम्बर के 5 मैच में 3 विकेट है, ठीक है। अब चलिए गाइज यहाँ पर हम दूसरी टीम गयाना पर आते हैं, इनके बारे में हम बात करते हैं। तो गयाना की टीम भी अच्छा खेल रही है, तीन में से दो मैच जीती है और एक मैच हारी है, ठीक है। इससे पहले एक बार मैं इंपॉर्टेंट प्लेयर भी फटाफट से बता देता हूँ इस टीम की तरफ से। तो इस टीम से इंपॉर्टेंट आपके लिए यहाँ पर रहेंगे अथेंजे, केविन होज, ठीक है। उसके अलावा गाइज जस्टिन ग्रीव्स, यहाँ पर अगर देखेंगे बॉलिंग में तो यहाँ पर मेरे हिसाब से यहाँ पर मैक्सवेन अच्छे हैं और यहाँ पर डेस्क्राटे भी ठीक रहेंगे, ठीक है। और यहाँ पर सुनील एम्ब्रिस, तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं इस टीम के, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम गयाना के लिए बात करते हैं तो गयाना के लिए टी चंद्रपॉल, जो कि शिव नारायण चंद्रपॉल एक बहुत कमाल के फॉर्मर लेजेंड प्लेयर हैं वेस्ट इंडीज टीम के, उनके यहाँ पर बेटे हैं, ये ओपनिंग कर रहे हैं, जो कि फर्स्ट मैच अच्छा खेले 45, दूसरे मैच में 25, तीसरे में 15, डिसेंट रहे। इनके साथ में एंथनी ब्रैम्बल विकेट कीपर ये ओपनिंग कर रहे हैं, जो कि सेकंड मैच अच्छा खेले 42। वन डाउन पर सिमरन हेटमायर है, जो कि बहुत खराब फॉर्म में चल रहे हैं, तीनों मैच में कुछ भी नहीं कर पाए। टू डाउन पर लियोन जॉनसन, जो कि रिसेंट वाले मैच में 51 रन करके आ रहे हैं, ठीक है। बाकी थ्री डाउन पर टेबिन इमलच है, जो कि यहाँ पर गाइस तीनों मैच में इंप्रेसिव रहे, thirty six, thirty two, sixty three not out, तीनों मैच बहुत अच्छा खेले, ठीक है। बाकी फोर डाउन पर रदरफोर्ड, तीनों मैच ये भी इंप्रेसिव रहे बैटिंग से, अट्ठाईस, उनचास, सैंतीस, साथ में पंद्रह ओवर की बॉलिंग भी की है लेकिन विकेट नहीं मिला है, ठीक है। फाइव डाउन पर केस सिंक्लेयर है, इनके ऑफ स्पिनर, जो कि फर्स्ट मैच बैटिंग से तैंतीस रन किए, साथ में अभी तक अट्ठाईस ओवर की बॉलिंग में दो विकेट है, ठीक है। सैफर्ड बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर, यहाँ पर एक मैच में बैटिंग से बहुत अच्छे सेवेंटी फोर नॉट आउट किए, साथ में छब्बीस ओवर की बॉलिंग में छः विकेट है इनके नाम पर। फिर मोती है यहाँ पर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, छब्बीस ओवर की बॉलिंग में चार विकेट इनके नाम पर है। पेस्तानो के चौबीस ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट और परमोल के उनतीस ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट, ठीक है।
तो ये गाइस हमने गयाना टीम के बारे में एकदम अच्छे से तीनों मैच का स्टैट्स के साथ प्लेइंग इलेवन भी डिस्कस कर लिया, ठीक है। बाकी एक बार आप यहाँ पर गयाना के भी हर एक प्लेयर का यहाँ पर लिस्टे करियर का आप यहाँ पर स्टैट्स देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो चंद्रपॉल का थर्टी वन का एवरेज है करियर में, जो कि काफ़ी इंप्रेसिव है, अब यंग करियर है और रिसेंट में इनका वेस्ट इंडीज़ की टेस्ट टीम में सिलेक्शन भी हुआ है गाइस, ठीक है। तो और इनका कॉन्फिडेंस हाई होगा। बाकी ब्रैम्बर का मात्र ट्वेंटी का है, हेटमायर का थर्टी फाइव का, लियोन जॉनसन ट्वेंटी सिक्स, इमलेस ट्वेंटी एट, रदरफोर्ड यहाँ पर पाँच विकेट है इनके नाम पर, साथ में थर्टी वन के एवरेज के साथ रन है। सिनकेलर के इक्कीस मैच में तेईस विकेट है, साथ में बीस के एवरेज के साथ दो सौ अठारह रन भी हैं। सैफर्ड के बाईस के एवरेज के साथ पाँच सौ छः रन है पचास मैच में और बावन विकेट भी है। मोती के चौबीस मैच में अड़तीस विकेट है बाईस के एवरेज के साथ, काफ़ी इंप्रेसिव। पेस्तानो के सोलह मैच में बीस विकेट है सत्ताईस के एवरेज के साथ और परमोर के सैंतीस मैच में एक सौ चौंतीस विकेट है चौबीस के एवरेज के साथ, ठीक है। तो इस टीम के लिए गाइस जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स मेरे हिसाब से रहने वाली हैं वो रहेंगे टी चंद्रपॉल, ठीक है, सिमरन हेटमायर, उसके अलावा टेविन इमलच, ठीक है, सरफेन रदरफोर्ड, ठीक है, केविन सिनकेलर, रोमारियो सेफर्ट, कुदेकोएस मोती और वेरासामी परमोल। इनके मैंने ज़्यादा आपको इंपॉर्टेंट प्लेयर्स बताएं क्योंकि इनकी टीम ज़्यादा स्ट्रांग है, ठीक है। तो आप ज़्यादा प्लेयर्स यहाँ पर गयाना की टीम की तरफ से ले सकते हैं, ठीक है। तो ये बात का ध्यान रखिएगा इस। तो इस मैच के रिलेटेड जितना भी स्टैट्स डेटा आपको बताना था सारा मैंने एकदम अच्छे से आपको बता दिया है गाइस। तो होपफुली ये सब कुछ आपको डेटा काफ़ी हेल्प करेगा आपको खुद से बहुत अच्छी टीम बनाने में। अब चलिए गाइस यहाँ पर हम अपनी टीम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले गाइस विकेट कीपर सेक्शन पर हम यहाँ पर आएंगे जहाँ पर आपको फ्लेचर मिलेंगे, ठीक है, जो कि मिडल ऑर्डर में खेल रहे हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर ब्रैम्बल मिलेंगे ओपनिंग पर, साथ में विकेट कीपिंग भी है। वेलकॉट काफ़ी नीचे हैं, इमलेच अभी तक सबसे ज़्यादा इंप्रेसिव रहे हैं और सबसे अच्छा भी खेले हैं। तो मैं अभी के लिए गाइज इमलेच के साथ हूँ, ठीक है। बाकी आपके पास ब्रैम्बल ठीक ऑप्शन है, ओपनिंग पर है, विकेट कीपिंग भी करेंगे, डिसेंट प्लेयर है, उतने भी कुछ खास नहीं है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। फ्लेचर काफ़ी नीचे है तो मैं अभी उतना नहीं रिकमेंड करूंगा आपको, प्लेयर वैसे कमाल के हैं। वेलकॉट भी काफ़ी नीचे है तो रिकमेंड नहीं करूंगा, ठीक है। अब आते हैं बैटर सेक्शन पर, जहां पर आपको मिलेंगे जॉनसन चार्ल्स ओपनिंग पर, जो कि काफ़ी डिस्ट्रक्टिव प्लेयर है, इनकंसिस्टेंट है मुझे पता है, लेकिन जिस मैच में चलेंगे गाइस उस मैच में बहुत तगड़ा भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आप इनको ले सकते हैं। बाकी हेटमायर वन डाउन पर है, इस बैटिंग सेक्शन में सबसे अच्छे प्लेयर में से एक, लेकिन फॉर्म में नहीं है, ठीक है। बाकी सुनील एम्ब्रिस बहुत अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन टीम इनको वेस्ट कर रही है टू डाउन पर। अगर ओपनिंग या वन डाउन पर खेलते हैं तो ये बहुत अच्छा कर सकते हैं गाइस, ठीक है। लेकिन फिर भी इनके पास टेक्निक अच्छा है, रन्स कर सकते हैं, आप ग्रैंड लीग टीम में जरूर ट्राई करिएगा। स्मॉल लीग में अथेंजे रदरफोर्ड आपके लिए मस्ट है हो जाते हैं। अथेंजे ओपनिंग के साथ बहुत कमाल के बैटिंग फॉर्म में है, दो हंड्रेड ऑलरेडी मार चुके हैं। बाकी रदरफोर्ड तीनों मैच में बैटिंग से इंप्रेसिव रहे, साथ में बॉलिंग भी कर रहे हैं, तो मस्ट have हो जाते हैं आपके लिए। बाकी चंद्रपॉल गेम चेंजर बन सकते हैं, ओपनिंग पर हैं, आपको मैंने बताया इनके बारे में, शिवनारायण चंद्रपॉल के बेटे हैं, बहुत कमाल के प्लेयर बन सकते हैं फ्यूचर में। इनका रिसेंट में टेस्ट टीम में सिलेक्शन भी हुआ वेस्ट इंडीज टीम में, तो ध्यान रखिएगा, ये आपके लिए गेम चेंजर पिक है गाइस, इनका सिलेक्शन बहुत कम है। बाकी लियोन जॉनसन काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर, डिसेंट ही है, लास्ट मैच अच्छा खेले हैं, स्मॉल लीग में मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, ग्रैंड लीग में भी एक आध टीम में ही ट्राई करिएगा, ठीक है, ज़्यादा में मत लीजिएगा। मैं अभी के लिए यहाँ पर हिटमायर को ले रहा हूँ, फॉर्म भले ही नहीं है लेकिन फिर भी मैं लेके जा रहा हूँ। बाकी आपको चार्ल्स लेना हो ले सकते हैं सेफ जाने के लिए, एम्ब्रिस ग्रैंड लीग पिक है, चंद्रपॉल आपके लिए गेम चेंजर बन सकते हैं, आप स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर, जहाँ पर हॉज, सेफर्ट, सिनकेलर तीनों आपकी टीम में मस्ट हैव हो जाते हैं, तीनों को लेना बनता है, तीनों आपको रन्स के यहाँ पर रन्स के साथ विकेटें भी लेते दिखेंगे, ठीक है। हॉज यहाँ पर बैटिंग ऑलराउंडर है, सेफर्ट और सिनकेलर बॉलिंग ऑलराउंडर है, ठीक है, तीनों को आप टीम में जरूर लीजिएगा। बाकी डेस्क्रेट्स हैं, इनका I think point सही से लोड नहीं हुआ है, इन्होंने विकेट निकाली है गाइस जहाँ तक मैं सही हो तो, ठीक है। या फिर गाइज मुझसे ही यहाँ पर या फिर मुझसे ही गाइज यहाँ पर जो डेटा मैंने आपको बताया उसमें गलती से मैंने डेस्क्राइट्स के तीन विकेट बता दिए थे, I think उन्होंने विकेट नहीं लिया जहां तक मैं श्योर होता हूं, क्योंकि ड्रीम इलेवन ऐसा गलती नहीं करेगा, ठीक है। तो इन पर आप जो मैंने डेटा बताया गाइस इनका, आप उन पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा, मैं कंफर्म करके आपको टेलीग्राम चैनल पर बता दूंगा, ठीक है। बाकी डेस्क्रेट्स वैसे प्लेयर ठीक है, डिसेंट ऑलराउंडर है, बॉलिंग ऑलराउंडर, ग्रैंड लीग team में ले सकते हैं, लेकिन मैं अभी के लिए जस्टिन ग्रीव्स को ले रहा हूँ जो कि एक अच्छे ऑलराउंडर है, बैटिंग ऑलराउंडर है, लेकिन बॉलिंग भी कर रहे हैं, विकेटें भी ले सकते हैं, तो मैं इनको टीम में लेकर जा रहा हूँ, आपके लिए डिफरेंशियल पिक अच्छे बन सकते हैं, ठीक है। बाकी आप बॉलिंग सेक्शन पर आते हैं जहाँ पर गुदेकेश मोती गयाना टीम के बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर आपके लिए मस्ट हैव हो जाते हैं टीम में, बहुत अच्छे बॉलर हैं, विकेटें निकालना जानते हैं, मैं इनको टीम में लूंगा। बाकी वी परमोल ये भी काफ़ी कमाल के लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं, ये भी विकेटें निकालना जानते हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस बॉलर है, तो मैं इनको भी टीम में जगह दूंगा। बाकी अभी हमें एक और प्लेयर लेना है, ऑप्शन हमारे पास पी मैक्सवेन है, डिसेंट फास्ट बॉलर जो कि कुछ रन्स कर सकते हैं, डेम्बर यहाँ पर है, ठीक है, और जॉन है, जॉन सबसे ज़्यादा रन्स कर सकते हैं इन तीनों में, ठीक है, भले बॉलिंग थोड़ा कम करेंगे लेकिन ये रन्स कर सकते हैं, इसलिए मैं इनके साथ जा रहा हूँ, ठीक है। आपको अगर ये प्रॉपर बॉलर के साथ जाना हो तो आप मैक्सवेन डेम्बर में से किसी एक को ले सकते हैं, ठीक है, ये आपके ऊपर है। यहाँ पर तीनों का सिलेक्शन कम ही है गाइस। उसके अलावा पेस्टानो है, ये भी ठीक यहाँ पर बॉलर है, खराब नहीं है, ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हैं। तो ये बनता है अभी के लिए टीम का प्रीव्यू। इसमें सीवीसी की अगर मैं बेस्ट ऑप्शन की बात करूं तो सीवीसी के लिए आपके पास केविन हॉज, ठीक है, रोमारियो सेफर्ड, उसके अलावा गाइस एथेंजे, ये तीन प्लेयर, और अगर चौथा ऑप्शन आपको चाहिए तो रतरफर्ड, ठीक है। ये चार प्लेयर मैं रिकमेंड करूंगा, इनमें से आप अपना सीवीसी कर सकते हैं। मुझसे पूछेंगे मेरे कैप्टन हॉज हैं, वाइस कैप्टन सेफर्ड है, मैं सेफ जा रहा हूँ। डिफरेंशियल आपके पास एथेंजे और रतरफर्ड है, ठीक है, आप इनको भी कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये गाइज बस अभी के लिए टीम का प्रीव्यू है, इसमें डेफिनेटली टीम में चेंजेस हो सकती है, फाइनल टीम अपडेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। सो मैं एक बार फिर से आपको रिमाइंडर दे दूँ, आपको फाइनल टीम अपडेट हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए तो गाइज आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस लिंक पर क्लिक कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। फाइनल टीम अपडेट आपको वहां पर मिल जाएगी गाइस, ठीक है। साथ में आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक बहुत कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन 1WIN का भी लिंक मिलेगा, जिसमें मैं ऑलरेडी गाइस 25 लाख प्लस जीत चुका हूं पिछले एक सालों में। सारा मेरा विनिंग प्रूफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा पिंड मैसेज में, आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं 1WIN एकदम जेन्युइन बैटिंग एप्लीकेशन है जो कि आपको बहुत फास्ट विड्रॉल देती है, एकदम ट्रस्टेड है। तो अगर आप अभी तक नहीं खेल रहे तो फटाफट से 1WIN को डाउनलोड कर लीजिएगा, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक कर कर डाउनलोड करने के बाद साइन अप कर लीजिएगा, हमारे Promo Code को यूज करके deposit कर लीजिएगा और गाइस बेट लगाने स्टार्ट कर दीजिएगा, ठीक है। और मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं, मैं गाइस आपको रेगुलर बैटिंग की प्रेडिक्शन भी अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करता हूँ 1WIN की, जो कि एकदम आपके लिए 90% सही जाती है। तो आप चाहें तो उससे भी खेल कर काफ़ी तगड़ा 1WIN से जीत सकते हैं, ठीक है। तो 1WIN का जो लिंक दिया गया आपको डिस्क्रिप्शन में, आप ज-, जरूर चेकआउट करिएगा। तो बस गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही। होपफुली वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी और आपको पसंद आई होगी। अगर गाइज आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी ऑन कर ले ताकि आप आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। तो बहुत जल्द गाइज मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।